हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल Anupam ki rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए दही वाली अरबी या ghuiya ki sabji बनाने जा रहे हैं, जो खाने में बहुत टेस्टी लगती है और झटपट बन के तैयार भी हो जाती है। चलिए बनाते हैं। उसके लिए हमने आधा किलो ghuiya ले लिया है और इनको अच्छे से साफ़ करके धो के उबाल के छील लिया है और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया। अब हम इनको सेलो फ्राई कर लेते हैं। हमने एक कढ़ाई में सरसों का तेल ले लिया है। अब हम कटी हुई ghuiya कढ़ाई में डाल देते हैं और थोड़ी देर भून लेते हैं इनको। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। ऐसे ही चलाते हुए थोड़ी देर भून लेना है। देखिए इनका कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अब हम इसी स्टेज पर एक छोटी चम्मच कस, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं, जिससे कलर भी बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी का और खाने में सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। और थोड़ी देर भून लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी तरह से ghuiya भून चुकी है। अब हम एक कटोरे में निकाल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया ghuiya का। फिर हम उसी कढ़ाई में एक टेबल स्पून सरसों का तेल डाल देते हैं। आधी छोटी चम्मच अजवाइन डाल देते हैं। एक चौथाई चम्मच हींग डाल देते हैं। आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं। एक कटा हुआ बारीक प्याज डाल देते हैं। आप प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छे से भून लेते हैं थोड़ी देर प्याज को। देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसी स्टेज पर एक छोटी चम्मच अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डाल देते हैं और अच्छे से भून लेते हैं। देखिए प्याज, अदरक, लहसुन लगभग भून चुका है। अब हम मसाले डाल देते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देते हैं और मसाले भून लेते हैं जिससे जले नहीं मसाले। अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग एक छोटी चम्मच नमक डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम आधी कटोरी दही डाल देते हैं। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, मीडियम ही होना चाहिए। और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और लगातार चलाते रहते हैं जिससे दही फटे नहीं।
अब हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और अच्छे से मसाले और दही को पका लेते हैं। अब हम एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं मसाले में। इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी का और ये तीखी भी कम रहती है। देखिए हमारा मसाला लगभग भुन चुका है, तेल सेपरेट हो चुका है। अब हम सेलो फ्राई वाली ghuiyan डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं मसाले में। ये ghuiyan आप ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन हम ग्रेवी वाली बना रहे हैं इसलिए पानी डालेंगे। देखिए ghuiyan भी मसाले के साथ अच्छे से भुन गई है। अब हम एक कप पानी ले लेते हैं, थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। देखिए अभी पानी थोड़ा कम लग रहा है, अब हम बचे हुए कप का पानी भी डाल देते हैं। आपको जैसी ग्रेवी पसंद है वैसी ग्रेवी बना सकते हैं, पतली या गाढ़ी। देखिए हमने पानी और डाल दिया है। अब हम ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए और पका लेते हैं सब्ज़ी को। देखिए पाँच मिनट हो चुका, अब हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी परफेक्ट सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अब हम धनिया पत्ती डाल देते हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये सब्ज़ी चावल, रोटी, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो please like, share and subscribe करना मत भूलिएगा। Subscribe करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी लग रही है। देखिए हमने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम धनिया पत्ती से गार्निशिंग कर देते हैं।